Hey guys, welcome back to the channel Study Portal. Study portal पर आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है और आज की इस वीडियो में बात करते हैं कुछ केवीएस की वैकेंसी की, जो कि कॉन्ट्रैक्चुअल के बेसिस पर है। परमानेंट जो वैकेंसी है उसका एग्जाम ऑलरेडी डेट आ चुकी है, उनका एग्जाम होने वाला है। तो ये कुछ केवीएस की कॉन्ट्रैक्चुअल वैकेंसी है जो को कि आप इसके लिए भी तैयारी कर सकते हैं। अगर आप केवीएस की परमानेंट वैकेंसी की भी तैयारी कर रहे हैं साथ साथ, चाहे आप इस बार एग्जाम देने वाले हैं या आप अगली बार एग्जाम देने वाले हैं, तो आप हमारे इस हेल्पलाइन नंबर eight double four seven four one zero one zero eight इस नंबर पर आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। हम आपको लाइव क्लासेस, रिकॉर्डेड बैचेस और नोट्स भी बाय कोरियर प्रोवाइड करते हैं। और अगर आप इस बार एग्जाम दे रहे हैं तो आपके लिए बेनिफिट है, आप इस बार के साथ साथ अगले एग्जाम की भी तैयारी उसी कोर्स से कर सकते हैं। वैलिडिटी आपको तब तक की मिलेगी। तो ये कुछ अंशकालीन शिक्षकों की भर्ती है, 2023-24 के लिए ही है और ये दो जम्मू कैंट में जो केवीएस वैकेंसी, केवीएस ऑफिस है वहाँ के लिए ये वैकेंसी है। इसके लिए आपको क्या करना होगा, एक आपको एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना होगा और आपके जितने भी इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स हैं वो आपको सेल्फ अटेस्टेड करके लेकर जाने हैं और सेल्फ अटेस्टेड इन डॉक्यूमेंट्स को आप विद्यालय में पहुंचना है आपको 5 फरवरी को। 5 फरवरी को आपको जाना है। और ये जो एप्लीकेशन डॉक्यूमेंट है या आप स्पीड पोस्ट या रजिस्टर पोस्ट या बाय हैंड भी दे सकते हैं 1 बजे से 2:40 के बीच में किसी भी वर्किंग डे पर। जैसे एप्लीकेशन होगी आपको 5 फरवरी से पहले पहले, लास्ट डेट से पहले आपको दे देनी है, उसके बाद ये एक्सेप्ट नहीं की जाएगी। और उसके साथ साथ आपको एक सेपरेट एप्लीकेशन फॉर्म जो होगा रेलेवेंट डॉक्यूमेंट्स के साथ हर एक पोस्ट के लिए अलग अलग आपको देना है और आपको एनवलप पर नाम लिख देना है किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं। इसमें आपका रिटन टेस्ट और इंटरव्यू होगा और उसके बेसिस पर ही विद्यालय की वेबसाइट पर ही आपको इंटीमेट कर दिया जाएगा। और ये वेबसाइट पर इंफॉर्मेशन आपको लेटेस्ट 18 जनवरी की जो है इस, इसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर सारी इंफॉर्मेशन मैं आपको प्रोवाइड करने वाली हूँ। तो यहाँ पर आप देखेंगे कौन कौन सी पोस्ट है। तो यहाँ पर पीजीटी में जो पोस्ट है वो English, Hindi, mathematics, physics, chemistry, biology, computer science, commerce, economics, history, pol science and geography, ये कुछ पोस्ट हैं पीजीटी के लिए। टीजीटी की अगर हम बात करें तो English, Hindi, mathematics, science, social science, Sanskrit, ये वाली पोस्ट है। पीआरटी के लिए पीआरटी में एक्टिविटी टीचर या कोचेस के लिए sports, music, computer instructor, art teacher के लिए रहेगी। नर्स की पोस्ट है और स्पेशल एजुकेशन की पोस्ट है, स्पेशल एजुकेटर के लिए यहाँ पर पोस्ट है। तो यहाँ पर शिक्षकों का पैनल बनाया गया है जो कि आवश्यकता अनुसार उपयोग में लाया जाएगा इसके लिए। तो यहाँ से आप इसके वेबसाइट से जाकर आप एक फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं जो कि मैं आपको दिखाऊंगी, एप्लीकेशन फॉर्म। साथ ही यहाँ पर इस नोटिफिकेशन में इसका क्राइटेरिया भी दिया गया है कि किस, क्या आपकी क्वालिफिकेशन रहेंगी, कितनी एज चाहिए, क्या आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन डिजायरेबल, सब यहाँ पर दिया गया है। ये भी आप यहाँ पर विजिट कर सकते हैं कि किस पोस्ट के लिए कौन-कौन सी क्वालिफिकेशन यहाँ पर चाहिएंगे। सेपरेट एप्लीकेशन होनी चाहिए अगर आप एक से ज़्यादा पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं। और इंटरव्यू डेट आपको आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप वेबसाइट पर चेक करते रहें। कोई भी इंफॉर्मेशन इंडिविजुअली किसी कैंडिडेट को नहीं दी जाएगी, ना ही कोई टीए डीए दिया जाएगा इंटरव्यू अटेंड करने के लिए।
आपको जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो पाँच फरवरी से पहले by speed post, register post, courier services या खुद जाकर आपको सबमिट कर देने हैं। एनवलप पर आपको डिफरेंट पोस्ट जिसके लिए आप अप्लाई कर रहे हैं तो अलग अलग पोस्ट पर आपको सेंड करने हैं डॉक्यूमेंट्स। और सिलेक्शन होने पर आपका जो रिनोमेशन है, पे है, अदर का टर्म्स एंड कंडीशन जो होंगी वो केवीएस कॉन्ट्रेक्चुअल टीचर नॉर्म्स के अकॉर्डिंग होंगी। नॉलेज कंप्यूटर एप्लीकेशन की डिजायरेबल है, लेकिन अगर होगा तो बेस्ट है। रिटन टेस्ट यहाँ पर कंडक्ट किया जा सकता है अगर बहुत सारे एप्लीकेशंस आए तो इसके लिए आप स्कूल की वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। ये स्कूल की वेबसाइट है, इस वेबसाइट पर आप जाकर चेक कर सकते हैं। कैंडिडेट्स को अप्लाई करने से पहले पोस्ट और पीजीटी टीजीटी पोस्ट के लिए अपने फोटोकॉपी जो मार्कशीट की, ऑल सेमेस्टर की, year of graduation, master degree सब यहाँ पर आपको प्रोवाइड करना है। अगर फिर भी कोई क्लैरिफिकेशन चाहिए तो आप केवीएस की वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं, वहाँ पर पूरी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। तो ये फॉर्म है दोस्तों जो आपको भरना है आपके लिए, फॉर्म के लिए ये वाला फॉर्म है आपका कॉन्ट्रैक्चुअल अपॉइंटमेंट के लिए। यहाँ पर आपका नेम ऑफ पोस्ट आएगा, किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रही हैं। यहाँ पर आपका सब्जेक्ट होगा, यहाँ पर आपको डेट, यहाँ पर आपकी फोटो आपको लगानी है, यहाँ पर आपको अपना नेम लिखना है, ध्यान रहे कैपिटल लेटर्स में लिखना है। फिर आपका फादर्स नेम, हस्बैंड नेम यहाँ पर आएगा, डेट ऑफ बर्थ होगा, कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस आपका यहाँ पर होगा। फिर उसके बाद अपना मोबाइल नंबर लिख देंगे, टेलीफोन नंबर है तो लिखेंगे वरना छोड़ देंगे। एजुकेशन क्वालिफिकेशन में आपकी प्लस टू, ग्रेजुएशन, मास्टर्स सारी डिटेल्स यहाँ पर दे देंगे। उसके बाद प्रोफेशनल एजुकेशन में जैसे J B T, B Ed, M B, M C A, M S C I T, ये जो भी आपने किया प्रोफेशनल नॉलेज में वो आप यहाँ पर फिल कर देंगे। सी सीटेट क्वालिफाइड है कि नहीं वो आप यहाँ पर बता देंगे। उसके बाद अपना एक्सपीरियंस यहाँ पर शेयर कर देंगे, कितने ईयर्स कितने मंथ्स का काउंट करके मेंशन कर देंगे। यहाँ पर आपको डेट मेंशन करनी है, यहाँ पर आपको साइन कर देनी है। That's it. ये वाला फॉर्म है, ये फॉर्म भी आपको वेबसाइट जो केवीएस की अपनी वेबसाइट है वहीं से आपको मिल जाएगा। केवीएस की वेबसाइट मैंने आपको बता दी है। केवीएस की वेबसाइट के लिए आपको जाना है नंबर टू जम्मू में, ठीक है, number two Jammu cantt dot K V S dot in, इस वेबसाइट पर आपको जाना है और इस वेबसाइट पर आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। इसी तरीके की और वीडियोस हम आप लोगों के लिए लेकर आते रहेंगे। अगर आप केवीएस की तैयारी कर रही हैं या फिर किसी भी टीचिंग एग्जाम की तैयारी कर रही हैं तो आप हमसे जुड़ने के लिए आप अपना नाम, अपने शहर का नाम और अपने एग्जाम का नाम जैसे कि K V S principal, P G T, T G T, इस तरीके से आप लिख के हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं eight double four seven four one zero one zero eight पर। आज के इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे इसी तरीके की और नई जानकारियों के साथ। तब तक जुड़े रहिएगा Study Portal पर। आप हमारी ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक के थ्रू।